Welcome back friend, UBK infotech में आपका स्वागत है। और javascript का जो सीरीज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं उसमें आज हम लोग object के बारे में पढ़ने वाले हैं। javascript में object क्या होता है, उसको आ, कैसे डिफाइन करते हैं और object और एरे में क्या डिफरेंस है बेसिकली वो हम लोग जानेंगे। और भी बहुत कुछ पढ़ेंगे, जैसे कि dot notation और ब्रैकेट जो है उससे कैसे हम लोग वैल्यू को रिट्राइव करते हैं, वैल्यू को कैसे फेच करते हैं एक object से, इसके बारे में भी डिटेल्स में पढ़ेंगे। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। और चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रीवियस जो वीडियो था उसमें हम लोग ने बेसिक्स एरे ऑपरेशन के बारे में पढ़ा था, हम लोगों ने देखा था, जिसमें पॉप, शिफ्ट, अनशिफ्ट, एक जो एरे है उसमें इंक्लूड से कैसे हम लोग उसको पता कर सकते हैं कि वो जो वैल्यू है उसमें एग्जिस्ट करता है या नहीं है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग ने डिटेल्स में देखा था। अभी भी आप देखेंगे कि आ, मैंने यहाँ पर कुछ सर्च वगैरह भी किया था इंक्लूड्स का, तो आपने आप देखेंगे कि उसका ट्रू फॉल्स जो है शायद वो शो कर रहा है। तो ये वगैरह हम लोग ने किया था। आपने इंडेक्स ऑफ भी हम लोग ने डिटेल्स में देखा था, तो आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो ज़रूर जाके देख ले। और चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं ये जो बेसिक ऑपरेशन का जो था और इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। और थोड़ा सा मैं जूम कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे आ, जो मेरे व्यूअर है वो कमेंट किए हैं कि थोड़ा सा आप जूम करके बनाइए, अच्छा से शो नहीं करता है। तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ ताकि आप लोग को अच्छा सा दिखे, ठीक है। और ये कुछ ज़्यादा ही मुझे लग रहा है जूम हो गया है, थोड़ा सा कम करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे, देखिए एरे का जो काम था, हम लोग ने क्या किया था कि एरे जो है उसमें क्या करते हैं कि मल्टीपल्स जो है वैल्यू हम लोग इसमें एक ही वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं। और जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं इसको एक बार कॉपी करता हूँ और मैं थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेता हूँ, सही नहीं लग रहा है, हाँ अभी सही है। और मैं इसको रिफ्रेश कर रिमूव कर रहा हूँ और मैं ना यहाँ पर इसको पेस्ट कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे कि ये जो एरे है, एरे का जो काम है उसमें पहले हम लोग समझने का ट्राई करते हैं। एरे जो है उसमें हम लोग क्या करते थे कि मल्टीपल्स जो वैल्यू है वो हम लोग को स्टोर कर सकते थे, ठीक है। कंसोल डॉट लॉग एंड करने के बाद मैं इसको थोड़ा सा एक बार दिखा रहा हूँ, रिफ्रेश कर दिया तो एरे में आप देखेंगे कि एरे का बट एक आप देखेंगे कि एक डिसएडवांटेज बोलिए, बोल सकते हैं आप कि इसमें ना हम लोग की वैल्यू का पेयर जो है वो नहीं कर सकते। आप एरे का तभी आप यूज कर सकते हैं जब उसका ऑर्डर सही से प्रॉपर मैनेज हो रहा है। जैसे कि मुझे रवि जो है उसको निकालना है तो मुझे उसका ऑर्डर ना पता होना चाहिए कि जीरो इंडेक्स पर राज, राज है या रवि है। ये सारा चीज़ें है जो है ना आपको आप पहले से पता होना चाहिए। या आपका डेटा स्ट्रक्चर जो है javascript का जो में जो दो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है जो है एरे है एंड object. तो एरे का कैसा है कि आपको वेल डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर होना चाहिए जिसमें आपको ऑर्डर जो है वो पूरा आपका जो है ना वेल स्ट्रक्चर्ड होना चाहिए और आपका तभी जाके आप क्या कर सकते हैं कि वैल्यू को अच्छा से रिट्राइव कर सकते हैं, आपको पोजीशन पता होना चाहिए, ठीक है। लेकिन object में ऐसा नहीं है। object में आपको क्या कर सकते हैं, की वैल्यू का जो पेयर है और नाम जो है वो आप स्टोर कर सकते हैं। तो उसको हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो यहाँ पर सिमिलरली कॉन्स्ट लेंगे। कॉन्स्ट लेने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं ना एरे कर दे रहा हूँ और इसको प्रिंट कर रहा हूँ। और यहाँ पर ना मैं क्या कर रहा हूँ, यूज़र object करके एक जो है वेरिएबल ले रहा हूँ। इसमें मैं ना और दोनों का क्रिएट करने का जो वे है थोड़ा सा डिफरेंस है। इसमें हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट जो है वो यूज करते थे, यहाँ पर हम लोग करली ब्रेस यूज करेंगे और यहाँ पर पेयर कर सक करेंगे हम लोग का नेम और की एंड वैल्यू का पेयर, ठीक है। तो हम लोग मैं जैसे कि क्या कर रहा हूँ कि नेम लिख रहा हूँ, नेम में, और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ राज, फर्स्ट नेम है। एंड यदि मैं और कुछ भी इसमें प्रिंट कर सकता हूँ, इसमें जैसे कि मैं और एक करता हूँ कुछ भी आ, ला Email email कर रहा हूँ और इसमें मैं सिंपली कर रहा हूँ Raj at the rate Gmail dot com. Email का स्पेलिंग मिस्टेक है एंड पासवर्ड जो है वो यूज़र है कि तो उसमें पासवर्ड भी होना चाहिए। तो पासवर्ड सिंपली अभी मान के चलते हैं कि one two three four five six है एंड जो सिटी है उसका ये भी मानते हैं, और सिटी जो है वो मैं कोलकाता मान रहा हूँ, कोलकाता। और मैं ना इसको कंसोल को ना प्रिंट कर कंसोल कर रहा हूँ अगेन object को, ओके। और मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप इसको मैं एक बार कमेंट कर रहा हूँ एरे को, सॉरी जो एरे है उसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, तो आप थोड़ा सा इधर देख पाएंगे कि ये ना की वैल्यू का पेयर में आप यहाँ पर स्टोर हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको ए टू जेड चीज़ें जो है आपको अच्छा से दिख रहा है। और उसमें यहाँ पर जो है कि नेम है, उसका की है, इसका वैल्यू है, फिर इसका ईमेल जो आईडी है उसका की है एंड वैल्यू, इस टाइप में हम लोग ने की वैल्यू का पेयर में इसको स्टोर कर लिया है। तो बेसिकली object इस टाइप के से जो हम लोग object को डिफाइन कर सकते हैं, तो ये एक सिंपलेस्ट वे है इस object को डिफाइन करने का। और अभी हम लोग ने तो इसमें वैल्यू जो है वो ऐड कर लिया, अभी हम लोग को इससे वैल्यू को निकालना है, रिट्राइव करना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि object है सिंपली, और हम लोग क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर डॉट और मेरा की मुझे पता है कि नेम है, तो मैं यहाँ पर नेम यदि कर रहा हूँ और मैं रिफ्रेश कराऊँगा तो आप देखेंगे कि इसका वैल्यू जो है ना आपको निकाल के दे रहा है। और सिमिलरली आपको जो भी वैल्यू चाहिए आपको, आप इसको ना यहाँ से डॉट करके वो आपको डिपेंड करेगा कि कहाँ पर है, किस पोजीशन में, तो आपको इस तरीक़ा से आप निकाल उसका सकते हैं, रिट्राइव कर सकते हैं एक object से वैल्यू का। ओके, अभी हम लोग को यहाँ पर जो है एरे में हम लोग कैसे पता करते थे, कैसे निकाल वैल्यू को फेच करते थे, उसमें हम लोग का जो कॉन्सेप्ट था वो था, उसमें हम लोग को पोजीशन पता होना चाहिए। और मैं जी, मुझे जैसे कि राज का वैल्यू निकालना है तो मुझे क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जीरो पास करना पड़ेगा, क्योंकि जीरो से स्टार्ट होता है, आपको पता है। तो और आप देखेंगे कि राज यहाँ पर शो कर रहा है, और मैं यहाँ पर कुछ कर देता हूँ एक सिंपल सा, ताकि पता चले कि एरे का है, एरे का है, तो एरे का है ये। ओके, इस तरह तरीका से दोनों में डिफरेंस आपको पता चल गया होगा कि एरे एंड object में क्या डिफरेंस है। और जिस तरीका से एरे में हम लोग कुछ भी एक्सप्रेशन जो है वो हम लोग कर सकते थे, तो सिमिलरली क्या कर सकते हैं कि हम लोग ना object में भी सिमिलर हम लोग कर सकते हैं जो है ऑपरेशन वगैरह। यदि मैं बात करूँ कि ए, एज यदि मैं कर रहा हूँ तो मैं सिमिलर नाइन, टू थाउजेंड, सॉरी ऐसा कुछ भी कर सक कर रहा हूँ मैं, twenty
साढ़े पाँच बज गया है।
thousand twenty two minus one nine nine three and मैं इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ
हाँ तो फिर साइज़ रहने दो, फिर मैं वो थर्ड की मैं बना रहा हूँ।
तो आप देख पाएंगे कि ये भी काम करेगा। आपको मैं कंसोल करके दिखाता हूँ।
और मैं इसको कंसोल कर रहा हूँ और object को रिमूव कर रहा हूँ यहाँ से। object है, सॉरी ये object है, और मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि 29 जो एज एज शो कर रहा है, ये भी ऑपरेशन जो है वो यहाँ पर काम कर सकता है। इनफैक्ट आप जो है object में एक एरे का भी जो है ना स्टोर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर कर रहा हूँ फ्रेंड्स एरे, यहाँ पर फ्रेंड्स कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ ना, एक जो है एरे को यहाँ पर मैं यहाँ वैल्यू एज ए वैल्यू यहाँ पर मैं सेट कर सकता हूँ। ओके, और मैं यदि रिफ्रेश कर रहा हूँ इसको तो आप देखेंगे कि इस ये जो एरे है उसमें ये जो object है, सॉरी इस object में मैं बाकी सबको कमेंट कर देता हूँ। ये जो object है यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक एरे जो है आ चुका है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि एरे का जो है साइन यहाँ पर आ रहा है और ये एरे शो भी कर रहा है, इसका लेंथ भी जो है वो एरे यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स का जो object है उसमें मैं एरे भी जो है स्टोर कर सकता हूँ। और इनफैक्ट मैं यहाँ पर और एक यदि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ कुछ भी आ, आ, इसमें मैं क्या करता हूँ, एक object भी मैं यहाँ पर फ्रेंड्स का ही मैं क्या कर रहा हूँ, एक object यहाँ पर रेडी कर दे रहा हूँ। एंड की जो है वो डिफरेंस होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, object कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पर ना यहाँ पर object भी मैं सेट कर सकता हूँ, राइट। जैसे कि मुझे करना है नेम एंड मैं यदि रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर मैंने एक object यहाँ पर भी और एक object में, मतलब ये जो फ्रेंड्स object है उसमें भी और एक object मैंने ऐड कर लिया है और एरे भी मैं स्टोर कर, कर पा रहा हूँ। ओके, तो object के बारे में जो है इतना ही है। इसमें आप जो है सिंगल वैल्यू भी स्टोर कर सकते हैं, मल्टीपल आप एरे एक object में आप एरे भी स्टोर कर सकते हैं एंड एक object भी आप स्टोर कर सकते हैं। एंड object जो है इसको दो तरीका से हम लोग रिट्राइव करते हैं। मैंने जो ये फर्स्ट जो ऑप्शन आपको दिखाया, यहाँ पर क्या है कि मैंने dot notation से आपको दिखाया था यहाँ पर कि आप देखिए कि यहाँ पर जो अभी हम लोग वैल्यू फेच कर रहे हैं, मैं इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ, यहाँ पर जो राज आपको शो हो रहा है यह इसमें जो है ना हम लोग dot notation से यहाँ पर हम लोग इसको फेच कर रहे हैं। ओके, तो सिमिलरली हम लोग हम लोग ना यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट हम लोग यूज कर सकते हैं। मैं आपको ऐसा करके दिखाता हूँ, स्क्वायर ब्रैकेट यूज कर सकते हैं और मुझे स्ट्रिंग करना पड़ेगा क्योंकि ये तो फिक्स वैल्यू है, और मैं इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि राज अगेन शो कर रहा है। तो आप सोचेंगे कि जब हम लोग डॉट जो नोटेशन से है जो है हम लोग object को फेच कर ही सकते हैं, तो फिर अगेन हम लोग को इस bracket notation का क्या रिक्वायरमेंट है। ओके, बट ऐसा नहीं, दोनों का अपना अपना रोल है। आ, मैं आपको बताता हूँ कि कब आपको object notation यूज करना है, एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। ओके, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मुझे ना आ, ये जो नेम है आ, इसको मैं क्या कर रहा हूँ, फर्स्ट नेम कर रहा हूँ। ओके, फर्स्ट नेम कर रहा हूँ एंड क्या कर रहा हूँ मैं इसको, और एक लास्ट नेम कर रहा हूँ। फर्स्ट नेम स्मॉल में होना चाहिए obviously, and first name capital में होगा, एंड लास्ट नेम और ये मैं यहाँ पर दे रहा हूँ कुमार। ओके, और मैं इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देखेंगे लास्ट नेम इधर आ रहा है। तो मुझे अभी क्या करना है कि ना आ, मुझे ना डायनेमिकली फेच करना है, मतलब नेम नेम जो है लास्ट में आप देखेंगे कि नेम है, तो मुझे ना नेम को इसके साथ कॉन्केटिनेट करना है। मतलब ये जो स्ट्रिंग है यहाँ पर आप देखेंगे कि फिक्स नेम है, मतलब मुझे अभी यहाँ पर यहाँ पर अनडिफाइन अभी आ रहा है, फर्स्ट नेम में मुझे पूरा पास करना है, ठीक है। मेरा ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है, मुझे फर्स्ट पता है, सॉरी मुझे फर्स्ट पता है, बट मुझे नेम क्योंकि दोनों में कॉमन है, आप देख पा रहे हैं इस टाइप का मेरा रिक्वायरमेंट है, या लूप में आ रहा है, या कुछ भी हो सकता है इस टाइप का रिक्वायरमेंट। तो मुझे ना इसको नेम को ना यहाँ पर डायनेमिक पास करना पड़ रहा है, या हो सकता है कि मुझे यहाँ पर जो नेम है मैंने लॉजिकली कुछ यहाँ ऐसा लिखा है जहाँ पर वन होगा या अंडर स्कोर वन है, ओके, तो वो वन टू जो है वो मुझे लूप में आ रहा है, इस टाइप का कुछ रिक्वायरमेंट हो सकता है। तो फिलहाल हम लोग नेम के साथ समझने का ट्राई करते हैं। नेम जो देखेंगे क्या फर्स्ट नेम है लास्ट नेम है, नेम कॉमन है, तो मैं क्या करना चाहता हूँ कि नेम को ना मैं डायनेमिक यहाँ पर कॉन्केटिनेट करना चाहता हूँ। ओके, तो मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं एक ना यहाँ पर एक कॉन्स्ट ले रहा हूँ एंड नेम ले रहा हूँ। Okay, name equal to and मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, ले रहा हूँ फर्स्ट। ओके, फर्स्ट ले रहा हूँ क्योंकि नेम तो है मेरा जो है ये नेम फिक्स रहेगा क्योंकि दोनों में कॉमन है। सिर्फ मेरा जो चेंजेस हो रहा है वो किसमें हो रहा है, फर्स्ट एंड लास्ट में हो रहा है। तो मैं फर्स्ट ले लिया हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर इसके नेम के साथ इसको कॉन्केटिनेट कर रहा हूँ और मैं यदि रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देखेंगे ना कि यहाँ पर फर्स्ट नेम जो है, मैं इसको एक बार आपको फर्स्ट नेम जो है डायनेमिकली देखिए आप अब देख सकते हैं कि फर्स्ट नेम जो है राज, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने फर्स्ट जो है ये कहाँ से मेरा आ रहा है और मुझे लग रहा है कहीं कहीं ना कहीं हम लोगों ने ना नेम ऑलरेडी हम लोगों ने यूज किया है। आ, तो इसको मैं क्या करता हूँ, माई ऐसा नेम यूज कर लेता हूँ और यहाँ पर ना मैं इसको रिफ्रेश कर दे रहा हूँ और मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि my name जो है ये फर्स्ट नेम जो है ये डायनेमिकली इसको वैल्यू को फेच कर पा रहा है। और सिमिलरली मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, और मैं कंट्रोल डी कर रहा हूँ और यहाँ पर मुझे जब लास्ट नेम फेच करना है तो मैं यहाँ पर ना एक लास्ट नेम पास कर दूँगा। ओके, एक्चुअली इसका रिक्वायरमेंट नहीं था। और रिफ्रेश यदि कर रहा हूँ तो मैं लास्ट नेम जो है यहाँ पर कॉन्केटिनेट करके मैं निकाल पा रहा हूँ, राइट। बट आप यदि object notation के साथ ऐसा आप करने का यदि ट्राई करते तो मैं यहाँ पर कंसोल को रिमूव कर रहा हूँ और मैं ना यहाँ पर ना dot notation लगा रहा हूँ और यहाँ पर से मैं डॉट कर रहा हूँ और ये ब्रैकेट जो है मैं रिमूव कर रहा हूँ और मैं रिफ्रेश करने का ट्राई करता हूँ तो आप देखेंगे कि अनडिफाइंड, मतलब ये नेम तो उसको मिल ही नहीं रहा है फर्स्ट, ठीक है, क्योंकि ये उसको समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या होगा, उसको यहाँ पर dot notation जो है काम नहीं करेगा। तो आपको जब भी फिक्स वैल्यू पता रहे, जैसे कि फर्स्ट नेम मुझे पहले से पता है फिक्स है, तो मैं dot notation का यूज कर सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर dot notation यूज करूँगा फर्स्ट नेम और मैं यदि रिफ्रेश कर रहा हूँ तो ये बराबर से काम करेगा। बट आपको जब भी डायनेमिक कॉन्केटिनेशन करना है, कॉन्केटिनेट करना है वैल्यू को, वो की के साथ, आपको की एग्जैक्ट की नहीं है आपके पास, बट बट आप कॉन्केटिनेट करके अपना लॉजिक के हिसाब से आप निकाल सकते हैं, तो उस टाइम में आपको स्क्वायर ब्रैकेट जो है, स्क्वायर नोटेशन जिसको हम लोग बोलते हैं, उसको आपको यूज करना होगा, तभी जाके ये काम करेगा। दोनों का अपना अपना यूजेस है, बट मैं आपको रिकमेंड क्या करता हूँ कि जब भी डायनेमिक होगा तभी आप इसका यूज करें स्क्वायर ब्रैकेट का, bracket notation का, बट एल्स जब भी आपको फिक्स वैल्यू रहे तो आप dot notation का यूज करें, ताकि ये आ, देखने में थोड़ा अच्छा लगता है और मोर रीडेबल होगा, जो भी आपका कोड रीड करेगा उससे बहुत अच्छा रीड Clear structure and readable code इस टाइप में आपको ज़्यादा समझ में आएगा। इस टाइप में थोड़ा सा डिफिकल्टीज हो सकता है, बट डायनेमिक में आप इस तरह से कर सकते हैं। होप फ्रेंड आपको वीडियो काम का लगा होगा। आप object का जो भी कॉन्सेप्ट था वो मैंने आपको देने का ट्राई किया, और आने वाले वीडियोस में और भी मैं इससे रिलेटेड जो है एरे object का जो है रिलेटेड वीडियो लेके आऊँगा। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, लाइक करके मोटिवेट करना ना भूले। And thank you for watching, keep learning, keep growing.